जिया शंकर पर फिर फिदा हुएं अभिशेक मलहान जिया की पोस्ट ने लगाई आग विल क्या है पूरी खबर आए जानते हैं इस रिपोर्ट में जिया शंकर को बिग बॉस के OTT के सीजन टू में देखा गया था अपनी क्यूट स्माइल से जिया अपने फैंस को दिवाना बना रही थी जिया शंकर बिग बॉस के घर में भी कमाल कर रही थी और वो बिग बॉस में काफी अच्छा गेम खेलती भी नजर आई थी शो के अंदर जिया शंकर को अभिशेक मलहान के साथ एक अच्छा बॉंड प्रियेट करते देखा गया था जिया और अभिशेक के बीच एक प्यारी सी बॉंड नसर आई थी फैंस को और फैंस ने इनका नाम अभिया रख दिया था अभिया और फैंस बस यही चाहते थें कि वो जिया और अभिशेक को एक साथ कई प्रोजेक्ट में देखें और हुआ भी वैसा शो खत्म होने के बाद दोनों को एक म्यूजिक वीडियो में भी देखा गया लेकिन फिर दोनों के बीच किसी बात को लेकर मिसंडरस्टाइंडिंग हुई और दोनों ने बात बंद कर दी लेकिन अब दोनों फिर से फ्रेंड्स हो गये हैं और दोनों को एक दूसरे की पोस्ट को लाइक और कॉमेंट करते देखा जा रहा है हाल ही में अब जीया शंकरने एक ऐसी पिक अपने सोशल میडिया पर शेयर कर दी है जिसे देख फैंस तो दिवाने हो ही रहे साथ ही अब शेक का भी बुरा हाल हो गया है दरसल जीया शंकरने एक ब्लू कलर की ड्रेस में अपनी सिस्लिंग होट फोटो शेयर कर दी है और उसके साथ जिया ने जो caption लिखा है वो काफी कमाल का है जिया ने caption में लिखा इसका मतलब साफ था कि उन्होंने ये कहा कि मैं समझती हूँ कि मैं उस दिवानगी के लायक हूँ उस प्यार के लायक हूँ और अब इस pic पर जहां fans तो अपना reaction दे ही रहे हैं अभिशेक मलहान ने भी अपना reaction दिया और जिया के pic को like कर दिया कुछ मिंटों में ही अभिशेक ने जिया की photo पर अपना reaction दिया और जिसे देखकर अब अभिया fans बेहद happy हो गए हैं अभिया fans बस यही कहने लगें कि वाह जिया के pic आई नहीं कि अभिशेक ने अपना reaction दे दिया अपना दिल दे दिया और इसी तरीके के comment जिया के post पर भी आने लगें आपको बता दें कि अभिशेक मलहान ने जिया शंकर को लेकर recently ये कहा कि वो उनकी अच्छी दोस्त है एक अच्छी friend है और पिछले काफी वक्त से जिया शंकर और अभिशेक मलहान के बीच में बातचीत भी नहीं हो रही थी और अब इन दोनों के बीच में बातचीत शुरू भी हो गई है और दोनों एक दूसरे की पिक और पोस्ट पर रियाक्शन भी दे रहे हैं इसे देख कर अभिया फैंस बेहद हैपी हैं और अब तो वो यही दुआ कर रहे हैं कि जल्द ही दोनों को किसी प्रोजेक्ट में भी देखा जा सकता है मिल क्या कहना आपका इस रिपोर्ट पर और कैसी लगती है आपको अभिशेक और जीया की दोस्ती हमें कॉमेंस के जरुए ये सरूर बताएं